सो गाइस, windows 11 का इंस्टॉलेशन से लेके डाउनलोडिंग वगैरह को लेकर प्लस कंप्लीट वर्किंग प्रोसेस को मैं यहाँ पे यानी कि फुल सीरीज़ windows 11 पर आप लोगों को मिलने वाला है। आप Windows 7 यूज़र हैं, Windows 8 यूज़र हैं, Windows 10 यूज़र हैं, तो आप अपने Windows को कैसे अपग्रेड कर सकते हैं, मैंने फ्री अपग्रेडेशन के बारे में बताया है, स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉलो कर सकते हैं। तो ए टू जेड अगर आपके पास Windows 7 का भी की है ना, तो उसके साथ भी कैसे आप अपग्रेड कर सकते हैं, सब कुछ मैंने बताया है। माइक्रोसॉफ्ट ने एक न्यू Operating system जो कि Windows 11 लॉन्च किया, हम सब लोगों को पता है, काफ़ी पहले लॉन्च हुआ था। इस पे मैंने 10-12 वीडियो बनाया था, छोटे-छोटे पॉइंट्स जो नए आ रहे थे या जो भी डेवलपर वर्जन के लिए था या जो भी बीटा वर्जन के लिए था, सारी चीज़ों पे मैंने वीडियो रिकॉर्ड करा। आप लोगों को फुल सीरीज़ अपडेट यहाँ पे मिल रहा है, जिसमें आप नए जो ऑफिशियल अपडेट आ गया है या ऑफिशियली ये रिलीज हुआ उसके बाद कि ये पहली वीडियो शायद होगी जिसमें आपको A to Z complete working समझ में आ जाएगा कि Windows 11 पर कैसे काम करते हैं, Windows 11 को कैसे ट्रबल शूट करते हैं, Windows 11 में कैसे कैसे आप इंडस्ट्री के लिए काम कर सकते हैं, ए टू जेड सारे फीचर फंक्शंस को मैंने यहाँ पे बताया हुआ है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा डाउनलोडिंग कहाँ से करना है, जो कि जेन्युइन ऑफिशियल आपको Windows मिले। दूसरी चीज़ कैसे इंस्टॉल करना है एंड आपके सिस्टम की रिक्वायरमेंट क्या है। बहुत सारे सिस्टम की रिक्वायरमेंट पीसी हेल्थ चेकर से नहीं मिल पा रही है। I know आप अपग्रेड नहीं कर पा रहे हो, आप इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हो, उसका भी सोल्यूशन मैं यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा। आप लोगों को बस इतना करना है कि वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना है। एक बार Windows 11 का ये पूरा वीडियो देख ले तो फिर आपको Windows 11 से रिलेटेड कहीं पर भी जाकर कुछ भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है। ए टू जेड सारी चीज़ें मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। ओके, तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं हम लोग सबसे पहले फीचर और इन सारी चीज़ों को लेकर। तो हम क्यों ना माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पर आ जाएं और यहीं से सारे फीचर को समझ लेते हैं। यहाँ पर फीचर को समझ लेना बहुत आसान हो जाता है क्योंकि यहाँ पे ऑफिशियल अपडेट है, इसको अलग लिखता मैं और सारी चीज़ें बताता तो कहीं ना कहीं टाइम टेकन प्रोसेस होता और हम लोग इसको, अ, यहाँ से इजीली समझ जाएंगे। तो Windows 11 के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, फीचर के बारे में, कंप्यूटर रिक्वायरमेंट के बारे में ऑफिशियली जो है वो है, बाकी आपको अलग से कैसे डाउनलोड अपग्रेड करना है सब कुछ आपको पता चलेगा। तो नए Windows के साथ अगर आप इसका वर्किंग एक्सपीरियंस चेक करेंगे तो my computer के अंदर कुछ इस तरीके से आपको देखो डायरेक्टरीज वगैरह मिल जाती हैं, लोकेशंस कितने अच्छे कलरफुल दिख रहे हैं, कितना मैनेज फॉर्म में सारी चीज़ें दिख रही हैं। और इवन then मैंने अपने Windows को एक्टिवेट कर रखा है, वो भी Windows 10 से। स्टेप बाय स्टेप ये भी मैं आपको बताऊंगा कैसे मैंने किया। एक मैंने Windows 7 को Windows 11 में करा, वो भी आप लोगों को ऑफिशियली मिलेगा कैसे करना है सारी चीज़ें।
एंड आप यहाँ पे देख सकते हो इसके आइकन्स वगैरह के बारे में, इसका टास्क बार थोड़ा सा कितना अच्छा ऑप्टिमाइज करके दिया हुआ है, प्लस इसके यहाँ पे नए फीचर फंक्शंस कैसे यहाँ पे इस्तेमाल करना है, या आप यहाँ पे वाईफाई अडॉप्टर सब कुछ यहाँ पे देख सकते हो कैसे क्या किया गया है। इवन then यहाँ पे ट्रे वगैरह इसका देख सकते हो, बाकी बहुत सारे आइकन्स वगैरह देख सकते हो। सर्च मेन्यू यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, यहाँ पे मल्टीपल विजेट्स वगैरह ऐड करने का ऑप्शन है। ये सब कुछ अगर आपको समझना है, सीखना है, यहाँ के एप्लीकेशन सेटिंग्स वगैरह हर चीज़ को आपने जानना है, तो डेफिनेटली ये वीडियो आपको लास्ट तक देखना होगा। ओके, तो चलो सबसे पहले इसके फीचर के बारे में समझ लेते हैं। तो फीचर में हम लोग सिस्टम रिक्वायरमेंट को सबसे पहले देखते हैं। तो सिस्टम रिक्वायरमेंट में कह रहा है कि यहाँ पे ये जो भी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, ये आपके Windows 11 पीसी का मिनिमम सिस्टम हार्डवेयर रिक्वायरमेंट है। और अगर आप अपने Windows मतलब जो भी आप अपना लैपटॉप यूज़ कर रहे हो उसको चेक करना चाहते हो कि वो आपका सपोर्ट करेगा कि नहीं, तो पीसी हेल्थ चेकर ऐप यहाँ से डायरेक्टली एक्सेस करके कर सकते हैं। बट डोंट वरी, आपको ये वीडियो देख लो, आपको अगर पीसी हेल्थ चेकर प्रॉपर तरीके से आपके सिस्टम को हार्डवेयर रिक्वायरमेंट अप्रूव्ड नहीं कर पाता है, तब भी आप अपने Windows 10 पर या ओल्डर वर्जन पर Windows 11 चला पाएंगे। तो सबसे पहले अगर प्रोसेसर की डिटेल्स की बात करें तो वन गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर होना चाहिए और ये 64 बिट कंपेटेबल होना चाहिए। आप अपने प्रोसेसर की डिटेल माई कंप्यूटर की प्रॉपर्टी में राइट क्लिक करके चेक कर सकते हैं आपका सिस्टम का जो प्रोसेसर है कितने बिट पर काम करता है। जैसे यहाँ पे मैं अगर दिखाऊं तो हमारा यहाँ पे जो प्रोसेसर बिट है वो यहाँ पे 64 बिट Operating system पर है। ओके, इसके अलावा मैं इसको क्लोज कर देता हूँ एंड इस तरीके से आप पता कर लेंगे। ओके, तो साथ में मैं एक एक लैब दिखाता रहूँगा कि आपको ये नहीं कि बस ये चीज़ चाहिए तो वो चीज़ कैसे आप कंप्लीट करेंगे। रैम कम से कम चार जी बी का आपके सिस्टम पर होना चाहिए। Windows 11 को इंस्टॉल करने के लिए कम से कम चौंसठ जी बी का फ्री स्पेस आपके कंप्यूटर सिस्टम पर होना चाहिए, तब आप इसको इस्तेमाल कर पाएंगे, इसके कंप्लीट अपडेट को इस्तेमाल कर पाएंगे। सिस्टम फर्मवेयर की बात करें तो बायोस आपका U E F I support होना चाहिए, जो कि लेटेस्ट बायोस बूट ऑप्शन है, और आप यहाँ से सिक्योर बूट भी इनेबल कर लेंगे, यानी बायोस के अंदर जाना है आपको सिक्योर बूट इनेबल कर लेना है, यू ई एफ आई को इनेबल कर लेना है। कैसे करना है इसका भी मैं आपको प्रॉपर वीडियो दूंगा, डोंट वरी, अभी आप लोगों को पता चल जाएगा। आपके सिस्टम पर ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म मॉड्यूल यानी कि टी पी एम चिप का सपोर्ट होना चाहिए, जिसके थ्रू आप बिटलॉकर वगैरह पे काम करते हैं, ताकि आप अपने सिस्टम पर प्रॉपर Windows 11 को इंस्ट-, इंस्टॉल कर पाएँ। ग्राफिक कार्ड का सपोर्ट यहाँ पे डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व का होना चाहिए और यहाँ पे हाई डेफिनेशन डिस्प्ले आपके सिस्टम पर होना चाहिए। तो आजकल कोई भी आपके पास मॉनिटर होगा डेस्कटॉप का या लैपटॉप का, तो वो सेवन टू ज़ीरो पिक्सल तो सपोर्ट कर ही रहा होगा और वो भी एट बिट कलर पर काम कर रहा होगा। कोई दिक्कत नहीं है, आपका डिस्प्ले हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करेगा, ग्राफिक कार्ड हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करेगा, टी पी एम भी आपका सपोर्ट करेगा, क्योंकि बहुत पहले से ये आपका बिटलॉकर का मॉडल चला आ रहा है। बायोस से जाकर बस इनेबल करना है, सिस्टम के अंदर यू ई एफ आई भी मिल जाएगा, जाकर इनेबल करना है एंड then काम करना है। ओके, तो इसके अलावा अगर आप जस्ट नीचे आएंगे तो इसके फीचर फंक्शंस की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो फीचर स्पेसिफिकेशन एंड रिक्वायरमेंट में तो सबसे पहला, अगर आप आई थ्री एट्थ जनरेशन पर हैं या ए एम डी का three hundred Qualcomm Snapdragon eight C या इससे ज़्यादा एबव के प्रोसेसर्स हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पे इस्तेमाल कर पाएंगे। सॉलिड स्टेट ड्राइव अगर आपके पास है तो प्रॉपर सपोर्ट मिलेगा आपको और काफ़ी फास्ट windows 11 एक्सपीरियंस का इस्तेमाल कर पाएंगे। Hard disk actually ten time slow होती है आपके एसएसडी से, इसीलिए यहाँ पे रिकमेंड किया जा रहा है कि अगर आपको फास्ट windows 11 का एक्सपीरियंस लेना है तो आप सॉलिड स्टेट ड्राइव को इस्तेमाल करें। उसके अलावा यहाँ पे बात किया जा रहा है कि 5G का सपोर्ट इसके अंदर दिया गया है। अगर आपका सिस्टम 5G कंपेटेबल है तो डेफिनेटली 5G यहाँ पे डायरेक्टली आप एक्सेस कर पाएंगे। एच डी आर सपोर्ट यहाँ पे मिला है मॉनिटरिंग के मॉनिटर पे, अगर आपके सिस्टम का जो मॉनिटर है, जो डिस्प्ले एच डी आर सपोर्ट करता है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे बहुत ही अच्छे कॉन्ट्रास्ट रेशियो में या कॉन्ट्रास्ट कलर में आप अपने वीडियोस का एक्सपीरियंस ले पाएंगे। Bit lot bit locker to go का ऑप्शन यहाँ पे फ्लैश ड्राइव या यूएसबी ड्राइव के लिए दिया गया है। यहाँ पे क्लाइंट हाइपर वी का यूज़ किया गया है, मतलब दिया गया है, जिसके अंदर आप मल्टीपल वर्चुअल मशीन्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। कॉर्टाना का यहाँ पे जो सपोर्ट है ये है, बट यहाँ पे और ऑफिशियली हटाया गया है इसको, फीचर के अंदर है कॉर्टाना, आप डाउनलोड कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। बट यहाँ पे देखो windows 11 में ये Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Italy, Japan, Mexico and Spain, United Kingdom and United States, इन सब जगहों पे कॉर्टाना का सपोर्ट्स अवेलेबल है, करंटली अवेलेबल। बट इतना याद रखो कि कॉर्टाना अभी आपको डायरेक्टली यहाँ पे अवेलेबल नहीं होने वाला, आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। ओके, अभी मैं दिखा दे रहा हूँ क्यों ऐसा है। डायरेक्ट स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें N V M E, S S D और इन सब चीज़ों पे कंप्लीट आपको एक्सेस मिल जाएगा और काफ़ी फास्ट एक्सपीरियंस का इस्तेमाल कर पाएंगे। डायरेक्ट एक्स ग्राफिक मतलब इसके अंदर सपोर्ट होना चाहिए और ये अवेलेबल है। और अगर आपका सिस्टम ग्राफिक्स अवेलेबल है, इनबिल्ट ग्राफिक्स जो सीपीयू के अंदर होता है, प्रोसेसर के अंदर होता है, आप अगर लैपटॉप या डेस्कटॉप बाई करते हो तो उसमें मिलता है आपको कि ultra H D, U H D support करता है, वो नाइन ट्वेंटी पिक्सल सपोर्ट करता है, टेन एटी पिक्सल सपोर्ट करता है, जो कुछ भी है तो डेफिनेटली आपको मिलेगा। यहाँ पे प्रीसेंस की बात हो रही है, इंटेलिजेंट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अंदर आप बैकग्राउंड ब्लर वगैरह का काफ़ी अच्छा ऑप्शन पा जाते हैं, माइक आउटपुट वगैरह, ऑडियो क्वालिटी वगैरह अच्छा आपको मिल जाता है। एंड यहाँ पे अगर आप बात करें मल्टीपल वॉइस असिस्टेंट वगैरह मिल जाता है, स्नैप ऑप्शन मिल जाता है, म्यूट अनम्यूट टास्क बार से ऑप्शन मिल जाता है, है ना। And then spatial sound option मिल जाता है, माइक्रोसॉफ्ट टीम का ऑप्शन मिल जाता है जो कि यहाँ पर है। आप अपने टीम या अपने मेंबर से ऑफिस के अंदर डायरेक्ट सपोर्ट या चैट या वीडियो कॉल, ऑडियो कॉल कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट टीम ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करता है। टच डिस्प्ले आपको यहाँ पे मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि आपका टच डिस्प्ले नहीं है तो टच हो जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर आपका डिस्प्ले टच सपोर्ट करता है तो डेफिनेटली आप मल्टी टच डिस्प्ले का इस्तेमाल कर पाएंगे।
एंड टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के लिए आप पिन इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने फ़ोन वगैरह को इस्तेमाल कर सकते हैं अपने सिस्टम पर लॉगिन करने के लिए। वॉइस टाइपिंग यहाँ पे मिल जाता है, बहुत कुछ नया ऐड है, एक एक चीज़ को क्या देखना यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, है ना। एक्सबॉक्स ऐप का काफ़ी अच्छा सपोर्ट है, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे करना है। एंड आपका सिस्टम अगर काफ़ी स्लो है windows 11 को यूज करने में, तो आप कुछ सर्विसेज को ऑन करके, सॉरी ऑफ करके, कुछ सेटिंग्स को ऑफ करके आप windows 11 को काफ़ी फास्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं फीचर जो कि यहाँ पे एक तरीके का डिप्रेशिएट किया गया या उसको हटाया गया, तो यहाँ पे साफ माइक्रोसॉफ्ट windows 11 में बोला गया है कि windows 10 में जो भी चीज़ें इंस्टॉल थीं और अपग्रेड करने के बाद windows 11 में ज़रूरी नहीं वो सब कुछ मिले आपको, कुछ फीचर यहाँ से हटा दिया गया है और इन सब फीचर्स में से कुछ यहाँ पे फीचर ऐड है, जैसे कि कॉर्टाना का अपडेट यहाँ पे नहीं मिलेगा, डेस्कटॉप वॉलपेपर यहाँ पे आ, आप, आपको नहीं मिलेगा, इंटरनेट एक्सप्लोरर की जगह माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र आपको मिल जाता है। अभी मैं यहाँ पे अगर इंटरनेट एक्सप्लोरर सर्च करूँ तो नहीं मिलेगा, क्योंकि windows 11 पे मैंने किया अपने windows 10 को। मैनेजमेंट कैपेबिलिटीज़ की बात करें तो ऑप्शन है मैथ इनपुट पैनल को यहाँ से रिमूव कर दिया गया है और भी यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस वगैरह को हटा दिया गया है। स्नैपिंग टूल की जगह पे स्निप एंड स्केच का ऑप्शन आ गया है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग एक टूल है जो कि स्नैपिंग के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टार्ट बटन वगैरह तो आप देख ही रहे हैं कैसे पूरा का पूरा मॉडिफाई हो गया है, सारी चीज़ें। टैबलेट मोड वगैरह यहाँ से हटा दिया गया है, टास्क बार का कुछ ऑप्शंस यहाँ से हटा दिया गया है, सारी चीज़ें। तो बहुत कुछ यहाँ पे चेंजेस किया गया है। ओके, थ्री डी व्यू वगैरह काफ़ी अच्छा यहाँ पे, मतलब कि अ, पहले वाले में आपने देखा होगा कि थ्री डी व्यू वगैरह का जो भी एक्सटेंडेड ऑप्शन और ये सारी चीज़ें थी, तो डेफिनेटली वो सब था, बट अभी इन सब चीज़ों को टेम्परेरीली हटाया गया है बहुत सारी चीज़ें, बट आप इसको यूज कर सकते हैं। स्काइप वगैरह का यहाँ पे नहीं है ऑप्शन, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जो यहाँ पे बोल दिया गया हटा दिया गया है वो आपको यूज़ करने को नहीं मिलेगा। डेफिनेटली आप इसके माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। इसका माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में जो एप्लीकेशंस का ऑप्शन अवेलेबिलिटी, मोबाइल के एप्लीकेशंस की अवेलेबिलिटी काफ़ी इन्हेंस किया गया है और बहुत एक नेक्स्ट लेवल तक का एप्लीकेशन सपोर्ट दिया गया है। आगे बात करते हैं यहाँ पे windows 11 को आप अपग्रेड अपडेट कर सकते हैं अप टू डेट। अगर आपके पास windows 10 या ओल्डर वर्जन है तो भी आप इसको अप टू डेट कर सकते हैं, प्रॉपर अपडेट आपको मिलता रहेगा। लैंग्वेज सपोर्ट की बात है तो आपको इंग्लिश लगभग में हर जगह पे सपोर्ट मिल जाता है, तो इंग्लिश तो मिलेगा ही मिलेगा। प्लस एडिशनल अगर आप इसमें से लैंग्वेज देख सकते हैं तो ये सब लैंग्वेज सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। अब windows को इंस्टॉल करने के बाद या वाइल इंस्टॉलिंग आप इन सब लैंग्वेजेस को सेलेक्ट कर सके अपना काम कर सकते हैं। अब अगर आप पीसी हेल्थ चेकर से यहाँ पे चेक करना चाहते हो, डेफिनेटली आप अपने windows 11 की कंपैटिबिलिटी को चेक कर सकते हैं एंड काम कर सकते हैं। ओके, तो पहला तो आपने यहाँ पे हार्डवेयर रिक्वायरमेंट, कुछ न्यू फीचर एंड पुराने फीचर्स को जो हटाया गया वो सब आपने देखा। एंड अगर रियली आप windows 11 को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा पहले आप देख लो, उसके बाद हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो पहली बात तो सब्सक्राइब करके रखना, बहुत सारे अपडेट फुल कोर्सेज के मिलेंगे, एथिकल हैकिंग वगैरह देखो, फुल सीरीज़ मैंने छः छः घंटे के आसपास का दिया है, है ना। ये सारी चीज़ें आपको देखो, लॉन्ग वीडियोज़ में आपको पाँच घंटे, छः घंटे, दस घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, बहुत सारी वीडियोज़ ऐसे दी गई हैं, देख सकते हैं। मेरे कहने का मतलब यहाँ पे है कि अगर आप प्लेलिस्ट में विजिट करते हैं और यहाँ पे windows 11 की एक सीरीज होगी, जैसे windows 11 full course tutorial, अगर आप यहाँ पे इसको ओपन करेंगे नेक्स्ट टैब के अंदर, ये पूरा प्लेलिस्ट में आप ओपन करना। ओपन करने के बाद अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं, जस्ट वेट, तो यहाँ पे अभी आइकन आ जाएगा। ऑफिशियल अपग्रेड क्या था मैंने बहुत पहले बता दिया था, बारह हज़ार लोगों ने इसको देखा और सीखा समझा। प्लस यहाँ पे आप देख सकते हो कि windows 11 का प्रोसेसर सपोर्ट कैसे है, कैसे मिल रहा है यहाँ पे। एंड जस्ट उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि windows आईएसओ कैसे डाउनलोड करना है, windows 11 का इंस्टॉलेशन कैसे करना है वीएमवेयर पर, windows 11 के इंस्टॉलेशन में अगर कुछ एरर है या जो कुछ भी मतलब ये एक एरर बार बार आती है तो उसको कैसे फिक्स करना है, है ना। अगर आपका fixed VC run time one four zero D L L file missing है तो उसको कैसे मैनेज कर सकते हैं। Windows 11 के बहुत सारे डाउट्स पर मैंने वीडियो बनाया कि कैसे आप उस पर काम करेंगे अगर आपको Windows 11 से रिलेटेड डाउट्स है। और यहाँ पे कस्टमाइजेशन से लेकर लाइव आईएसओ कैसे डाउनलोड करेंगे, लाइव कैसे बूट करेंगे, फिजिकल पेन ड्राइव में कैसे इंस्टॉल करें, मतलब बूट करके इंस्टॉल करेंगे। डायरेक्ट मैंने बायोस वगैरह में U E F I, BitLocker, T P M support सब कुछ इनेबल करके दिखाया है कैसे करना है। तो ये लगभग में अट्ठारह वीडियो है, अगर आप एक घंटे का समय देंगे तो ये भी सीख जाएंगे। मतलब कि ये जो वीडियो का टाइम है इसके अंदर मैं ये सारे पॉइंट्स ऐड नहीं कर रहा हूँ, इसको आप बाद में देख लेना, जरूरी नहीं कि पहले इसको देखना है। ओके, आप ये पूरी सीरीज देखने के बाद एक एक करके ये पूरा प्लेलिस्ट देख लेना। और एक बार अगर आप ये मतलब ये वीडियो प्लस ये प्लेलिस्ट देख लेते हो तो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपका Windows 11 आप इंटरव्यूज़ के रिगार्डिंग या हर एक पर्टिकुलर टॉपिक के रिगार्डिंग तैयार कर सकते हैं और अपना इंटरव्यू क्रैक कर सकते हैं। ओके, तो चलिए आगे बात करते हैं। ये बस, एंड एक चीज़ हमेशा याद रखना कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना ताकि कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। ओके, और Windows 11 का सीरीज जो है ये मैं वीडियो का लिंक जो है कंप्लीट प्लेलिस्ट का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप देख सकते हैं। तो चैनल के प्लेलिस्ट में जस्ट यहाँ पे टॉप पर ही है, तीन चार प्लेलिस्ट के बाद, जहां से आप देख सकते हैं। ओके, तो चलो अब सिस्टम हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट हो गई, आपको मैंने बेसिक कुछ अदर वीडियोस कैसे देखनी है वो मैंने बता दिया। एंड अब यहाँ पे डाउनलोड कैसे करना है, तो सिंपल आपको यहाँ पे लिखना है Windows 11 download, ISO download आप लिखेंगे, सबसे टॉप पर आपको एक लिंक मिलेगा जहाँ पे आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद जस्ट आप देखो डाउनलोड windows 11, आप डायरेक्टली यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, आप डायरेक्टली आईएसओ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से करने के बाद आपको दो ऑप्शन कुछ मिलते हैं, जैसे ये देखो मीडिया क्रिएशन टूल, और इसमें आप अपने सिस्टम के हार्डवेयर के रिकॉर्डिंग अकॉर्डिंग आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं रिकमेंड करूँगा आप एक बार आईएसओ फाइल डाउनलोड कर लो, उसको रख लो, यहाँ से आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो windows 11 यहाँ से सेलेक्ट करना है एंड then download पर क्लिक कर देना है। एंड then यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए पूछ रहा है, तो लैंग्वेज जो भी आपका है उसको सेलेक्ट करिए एंड then confirm कर दीजिए। आफ्टर कंफर्मेशन आपको यहाँ पे वेरीफाई your download अगर आप चेक करेंगे तो ये आप देख सकते हो, इसके कुछ लिंक मिल जाएंगे जो कि जिस लैंग्वेज पर भी आपका है आप उसका क्रॉस चेक कर सकते हैं कि आपको ऑफिशियल इमेज मिला है या नहीं, या किसी ने उसके अंदर कोई मॉडिफिकेशन तो नहीं किया। ये एक तरीके का मतलब क्रॉस चेक होता है। चलो फिलहाल इसके बारे में एक अलग डेडिकेटेड वीडियो मैं बनाऊंगा, उसको अभी जानना ज़रूरी नहीं है। अब यहाँ पे देखो दिया हुआ windows 11 का इंग्लिश सपोर्ट, एंड जस्ट आप क्लिक करेंगे एंड आपका डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे डाउनलोड करके रखा हूँ और फिर उसको इंस्टॉलेशन भी बताया हूँ। तो यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा वो कि कैसे आगे इसको परफॉर्म करना है। ये ऑफिशियल डाउनलोड था तो आप यहाँ से करके आगे काम करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने जस्ट बीटा या डेवलपर मोड के बारे में बताया कैसे डाउनलोड करके इस्तेमाल करेंगे, बट यहाँ पे ऑफिशियल मिल जाएगा एंड then आप बूटेबल यहाँ से सीख कर प्रॉपर काम कर सकते हैं। चलो फिलहाल यहाँ पे बेसिक इंट्रोडक्शन पार्ट हमारा एंड होता है windows 11 को लेकर। अब हम आ जाते हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम पर और एक एक करके यहाँ पे काम करते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पे VMware पर फिजिकल मशीन कैसे इंस्टॉल करना ये भी मैंने आपको बता दिया है, हार्डवेयर ये सब चीज़ें बता दिया है। यहाँ पे आपको 64 बिट का सपोर्ट मिल जाता है, ये सारी चीज़ें हैं। अब सबसे पहले ये जो टास्क बार दिख रहा है ना, इसकी पूरी सेटिंग आपको समझाते हैं। तो this is the first setting कि how to manage task bar in Windows 11। तो सबसे पहला यहाँ पे ऑप्शन है आपको स्टार्ट मेन्यू का, क्लिक करके देख सकते हैं। जस्ट क्लिक करेंगे, ऊपर सर्च ऑप्शन है, डायरेक्टली आप सर्च पे क्लिक करके किसी भी एप्लीकेशन को सर्च कर सकते हैं। कितना इन्हेंस करके दिया गया है। मिड में ऑप्शन है, आप इसको साइड में लेकर आना चाहें उधर भी कर सकते हैं। इंटरनेट एज ब्राउज़र मिल जाता है, आप देख रहे हो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है, यहाँ पे एक्सबॉक्स है, टू do यहाँ पे इंस्टाग्राम वगैरह, फेसबुक वगैरह, मतलब एक तरीके का ऑफिशियल यहाँ पे एप्लीकेशन टाइप दे दिया गया है जो आप मोबाइल पर एक्सपीरियंस गेन करते हैं इन मोबाइल एप्लीकेशंस को यूज करके, वो अब आप इसके अंदर इस्तेमाल कर पाएंगे। दूसरी चीज़ यहाँ पे पेंट वगैरह भी काफ़ी इन्हेंस किया गया है और ये बाकी की सारी डिटेल्स है। अब यहाँ पे आपको पता चल गया होगा कि कितने सारे एडवांस फीचर यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे आप डायरेक्ट क्लिक करके लॉक कर सकते हैं, साइन आउट कर सकते हैं, चेंज अकाउंट सेटिंग का ऑप्शन आ जाता है। चेंज अकाउंट सेटिंग में आप अपना यूज़र नेम बदल सकते हैं, अपना पासवर्ड बदल सकते हैं, अपना अकाउंट सेटिंग बदल सकते हैं। जैसे इस समय मैं लॉगिन हूँ तो अपने एक ईमेल आईडी से लॉगिन हूँ। आप कोई भी लोकल अकाउंट या ईमेल आईडी चेंज करके लॉगिन कर सकते हैं, उसका भी जस्ट यहीं से ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो इतना करने के बाद जस्ट यहाँ पे आपको मिल जाता है शटडाउन बटन। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, स्लीप, शटडाउन, रीस्टार्ट तीन ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। थ्री ऑप्शन इधर मिल जाते हैं और थ्री ऑप्शन आपको इधर मिल जाते हैं। तो ये तो रहा स्टार्ट मेन्यू का ऑप्शन। जस्ट यहाँ पे सर्च ऑप्शन है, सर्च पे क्लिक करके कुछ भी आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया, अब यहाँ पे आप, आप अपना जो भी आइकन्स वगैरह है, जो भी नेम है, एप्लीकेशंस वगैरह टाइप करके सर्च कर सकते हैं। उसके जस्ट आगे यहाँ पे आप देखो तो डेस्कटॉप ऑप्शन है। जैसे इस डेस्कटॉप पर मैं काम कर रहा हूँ गूगल क्रोम पर, मैंने यहाँ पे ओपन कर दिया। जस्ट ये मैंने यहाँ पे ओपन कर दिया। अब देखो मैं चाहता हूँ कि एक नया डेस्कटॉप मैं ओपन कर लूँ फ्रेश फ्रेश, तो मैं यहाँ पे आ जाऊँगा न्यू डेस्कटॉप। अब देखो मैं यहाँ पे न्यू डेस्कटॉप पर आ गया और यहाँ पे बिल्कुल कुछ भी नहीं ओपन है। ओके, दोबारा से हम यहाँ पे आके फर्स्ट डेस्कटॉप पर आ जाएंगे तो जो भी मैंने ओपन किया था वो सब यहाँ पे मिल जाएगा। सो you can use या you can open multiples of desktop और कभी भी इसको क्लोज कर सकते हैं ऐसे। विजेट्स के बारे में बात करें तो ये विजेट्स ऑप्शन है जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के विजेट्स मिल जाते हैं। यहीं से आप डायरेक्टली इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आप देखो इस पर क्लिक करके आप जा सकते हो। ये वेरिफिकेशन करेगा मेरे माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट वगैरह के बारे में, तो कोई नहीं, यहाँ पे मुझे इसको क्लोज़ कर देना है और या तो मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ अपना account. Let me check, forget या ऐसे कुछ यहाँ से बैक। अभी एक्चुअली मेरा माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट यहाँ पे चेंज करने के लिए बोल रहा है, तो कुछ इस तरीके से है। ये दूसरा कुछ ईमेल यहाँ पे उठा रहा है, बट मेरा ईमेल आईडी यहाँ पे दूसरा है। तो विजेट्स वगैरह में आपको ऐसे कुछ बहुत सारे विजेट्स मिल जाएंगे जहाँ से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड यहाँ पे चैट सेटिंग आपको मिल जाता है जहाँ से आप चैट सेटिंग इनेबल कर सकते हैं। बहुत सारे लोग जो भी हैं अपना चैट इनेबल करने के लिए, इन सब चीज़ों पे काम करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चैट ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है जहाँ से आप इस्तेमाल कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। यूज अनदर अकाउंट पे मैं आ गया यहाँ पे। तो अब देखो यहाँ पे मैं अगर कोई दूसरा मीटिंग ऑप्शन है या गूगल सॉरी यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट का ये मीट ऑप्शन है, चैट ऑप्शन, यहाँ से मान लिया कि मैं अपना अकाउंट लॉगिन कर देता हूँ। अब आपका जो भी मतलब माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट है जैसे ही लॉगिन हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पे अपना जो भी काम है उस पर काम कर सकते हैं। फर्स्ट नेम लास्ट नेम यहाँ पे पूछ कुछ पूछ रहा है, तो चलो ठीक है, यहाँ पे मैंने ऐसे कुछ नेम टाइप कर दिया, ऐड किया। यहाँ पे जनवरी ईयर पूछ रहा है, ओके ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं ट्वेंटी टू थाउजेंड मैं कर देता हूँ। एंड नेक्स्ट मैंने कर दिया, जस्ट नेक्स्ट किया।
एंड ये लॉगिन कर लेगा। तो एक तरीके का इस तरीके का चैट यहाँ पे आपको मिल जाएगा। देखो यहाँ पे ओके हो गया। अब आप अपनी आईडी को या अपने ईमेल को, जो भी माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट है, इसको शेयर करके किसी के भी साथ क्या कर सकते हैं, अपने वीडियो कॉल, ऑडियो कॉल, इन सब चीज़ों पे काम कर सकते हैं। तो काफ़ी इन्हेंस करके ये ऑप्शन दिया हुआ है। देखो ये पूरा का पूरा ओके। इनवाइट पीपल, मीटिंग वगैरह आप यहीं से कर सकते हैं। बहुत बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। ओके, तो फिलहाल मैं इसको क्लोज़ करता हूँ। आप डायरेक्टली आप यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से अब एक्सेस मिलेगा। अपना अकाउंट, चैट सब कुछ है, किसी को भी यहाँ से यूज कर सकते हैं और किसी के भी अकाउंट को यहाँ से ऐड करके कर सकते हैं। सर्च में भी जाकर कर सकते हैं, अगर कोई अवेलेबल है तो वो मिल जाएगा। फिर यहाँ पे आपको डायरेक्टरी ऑप्शन है, माइक्रोसॉफ्ट एज है, यहाँ पे एप्लीकेशंस माइक्रोसॉफ्ट स्टोर का मिल जाता है। जस्ट अगर आप इधर आएंगे तो आपको मिल जाएगा ट्रे, जहाँ से आप वन ड्राइव, गूगल ड्राइव, बहुत सारे मतलब कुछ एप्लीकेशंस वगैरह यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ट्रे में मिल जाएंगे। यहीं पे आप म्यूट अनम्यूट कर सकते हैं और यहाँ पे आप अपना नेटवर्क एक्सेस इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने यहाँ पे डायरेक्टली वॉल्यूम कंट्रोलर दे रखा है। बैटरी वगैरह का आइकन आप देख सकते हो कितना इन्हेंस करके दिया हुआ है। यहीं से आप देखो ब्लूटूथ, पावर, एरोप्लेन, सब कुछ, ब्राइटनेस वगैरह सब कुछ अप डाउन कर सकते हैं। एंड जस्ट यहाँ पे आप अपना डेट और टाइम वगैरह मैनेज कर सकते हैं जस्ट यहाँ पे क्लिक करके। ओके, तो इस तरीके से कुछ ऑप्शंस आप लोगों को मिल जाते हैं। एंड यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन एरिया है, जो भी यहाँ पे नोटिफिकेशन आता रहेगा जस्ट यहाँ पे लिंक पूरा मिलता रहेगा, आप मैनेज कर सकते हैं। टास्क बार की कंप्लीट सेटिंग के लिए आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, टास्क बार की सेटिंग में आ जाएंगे एंड आप यहाँ पे देख सकते हो कि कुछ इस तरीके से ऑप्शन है। ये मेरे अकाउंट का नेम है एंड यहाँ पे सर्च ऑप्शन इनेबल करना है, डिसेबल करना है, क्या है, this is the task bar setting. Okay, तो यहाँ पे पर्सनलाइजेशन जो है वो टास्क बार के अंदर आ जाता है और यहाँ पे आप सर्च ऑप्शन जो है इसको रखना चाहते हैं, यहाँ से डिसेबल कर देंगे हट जाएगा, इनेबल कर देंगे आ जाएगा। ऐसे जो भी आप ऑप्शन यहाँ पे रखना चाहें रखें, हटाना चाहें हटा सकते हैं। उसके अलावा वर्चुअल टच पैड वगैरह सब कुछ यहाँ पे इनेबल करने का ऑप्शन दिया हुआ है। बाकी ये सब चीज़ें हैं। एंड जस्ट अगर आप यहाँ पे टॉप पर आते हैं और आप देखें यहाँ पे, तो आप लोग आपको यहाँ पे पर्सनलाइजेशन में आपको थीम वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाता है। बैकग्राउंड सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ पे कलर्स वगैरह का ऑप्शन मिल जाता है। Theme, lock, touch pad, start, task bar, font, device usage. Okay, जैसे अगर मैं थीम पर क्लिक करता हूँ, थीम पर क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ पे कुछ इतने सारे थीम मिल जाते हैं। आप बैकग्राउंड में देखो कुछ इस तरीके की थीम है। एक छोटा सा मैं यहाँ पे थीम आप लोगों को चेंज करके दिखाता हूँ। जैसे मैं कलर्स वाला लगा देता हूँ एंड let's see कि क्या होता है। तो अभी तो कुछ चेंज हो गया पूरा।
अब देखते हैं कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। तो ये भी एक बहुत ही अट्रैक्टिव थीम यहाँ पे देखने को मिल जाता है, देख रहे हो आप, मतलब एक बेस्ट या नेक्स्ट लेवल का यहाँ पे थीम देखने को मिलता है। ओके, तो आप कोई भी थीम यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, बहुत सारे थीम और एप्लीकेशंस यहाँ पे हैं। तो फिलहाल मुझे यहाँ पे सबसे बेस्ट लगता है जो ये, ये भी है, अच्छा है, बट ये वाला जो है ना थोड़ा सा लाइट वगैरह में अच्छा लगता है, है ना। डार्क वगैरह में आप अगर रखते हैं तो आपकी बैटरी बैकअप और ये सब चीज़ें काफ़ी अच्छा चलेगा। जैसे ये वाली थीम जो है ये काफ़ी अच्छा आपको एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। तो डार्क थीम यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है, आप देख सकते हो ये भी काफ़ी अट्रैक्टिव थीम है। तो थीम या बैकग्राउंड वॉलपेपर को लेकर काफ़ी अच्छा इन्हेंस किया है माइक्रोसॉफ्ट ने। बाकी यहाँ पे आइकन्स वगैरह देख सकते हो, डेस्कटॉप पर भी कुछ इस तरीके से किया है। तो चलो फिलहाल मैं यहाँ पे आ जाता हूँ टास्क बार के दोबारा से सेटिंग में। बाकी यहाँ पे आपने पर्सनलाइजेशन में देख ही लिया कि कैसे आप पर्सनलाइज कर सकते हो डेस्कटॉप थीम एंड सब कुछ को लेकर। तो चलो इसको मैं क्लोज करता हूँ। तो फाइनली टास्क बार की सेटिंग आपको समझ में आ गया। एक चीज़ और है, विंडो आर करिए अगर यहाँ पे और लिखिए task bar, sorry task M G R और एंटर कर दीजिए। टास्क मैनेजर यहाँ से भी आपका ओपन हो जाएगा एंड यहाँ से जस्ट क्लिक करेंगे परफॉर्मेंस में अगर आप आ जाएंगे, आपकी सीपीयू की परफॉर्मेंस, आपका सीपीयू जो है उसकी डिटेल्स, मेमोरी, डिस्क सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाता है। ओके, कितनी देर से हमारा सिस्टम ऑन है ये भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आपके सिस्टम की स्पीड, कैश मेमोरी सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है, देखने को मिल जाता है। तो आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं यहाँ से टास्क मैनेजर का यूज़, और जिसके थ्रू आप अपने सिस्टम के एप्लीकेशंस को मैनेज कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे सबसे सेकेंड टॉपिक पर ये बात मैं करूँगा कि आप यहाँ से डेस्कटॉप की सेटिंग पर कैसे मैनेज करेंगे। डेस्कटॉप की सेटिंग पर राइट क्लिक करिए, व्यू ऑप्शन में आप अपने डेस्कटॉप के आइकन्स को सेट कर सकते हैं। जैसे लार्ज आइकन कर देंगे तो कुछ ऐसे आ जाएगा, मीडियम कर देंगे तो कुछ ऐसे आ जाएगा। इसको यहाँ से स्मॉल करना है तो बहुत छोटा हो जाएगा। ऑटो अरेंज जो भी करना है, डेस्कटॉप आइकन को हटाना है तो यहीं से आप हटा सकते हैं और दोबारा वहीं से लाना है तो शो आइकन करके ला सकते हैं। दूसरी चीज़, कंट्रोल प्रेस कर लीजिए, स्क्रॉल अप डाउन की करिए तो आपका ये आइकन ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। तो एज पर your need आप इसको भी चाहें तो मैनेज कर सकते हैं। ओके, दूसरी चीज़, आप यहाँ से आ जाएंगे सॉर्ट ऑप्शन में, तो ऊपर जैसे नेम वाइज डिस्प्ले हो, साइज वाइज ये मैनेज हो, तो ये सब कर सकते हैं। यहीं से आप अपना डायरेक्टरी फाइल फोल्डर जो कुछ भी है डायरेक्टरी बना सकते हैं, डिस्प्ले की सेटिंग कर सकते हैं, पर्सनलाइजेशन, पर्सनलाइजेशन कर सकते हैं, या डिस्प्ले की सेटिंग में रेजोल्यूशन सेट कर सकते हैं, जो भी है जैसे भी आप करना चाहें। उसके आगे शो मोर ऑप्शंस में आप लोगों को पूरा का पूरा और ऑप्शन मिल जाएगा।
और ये सारी चीज़ें हैं। सबसे एक और यहाँ पे डेस्कटॉप से रिलेटेड मैं आपको ऑप्शन दे दूँ कि यहाँ से भी पर्सनलाइजेशन और सारी चीज़ें आप लोगों को ओपन होकर मिल जाती हैं। अच्छा, ये तो रही सेकेंड पार्ट की बात है कि डेस्कटॉप के कस्टमाइजेशन या थीम वगैरह कैसे मैनेज करते हैं। दूसरी चीज़, जब आप यहाँ पे राइट क्लिक करते हो ना, शो मोर में आ जाते हो, तो देखो एक ओपन इन विंडोज़ टर्मिनल, एक नया टर्मिनल यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। जब आप इसको ओपन करेंगे ना, कुछ इस तरीके से ओपन करके देगा, आप देख सकते हो ये। अब कुछ आप यहाँ पे समझ पा रहे हैं, ये आपको पूरा का पूरा एक पावर सेल का इनबिल्ट स्क्रिप्ट रन करने के लिए दिया हुआ है, where you can manage multiples of Linux details, multiples of Linux commands आप यहाँ पे, मतलब लाइनक्स बेस्ड या पावर सेल कमांड आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, तो ये एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। साथ में अगर आपको, अम, पूरा का पूरा कमांड प्रॉम्प्ट पे चाहिए तो आप यहाँ से आ जाएं और कमांड प्रॉम्प्ट यहीं से ओपन करें। This is the command prompt details. Okay, and अगर आप यहाँ पे एज्योर क्लाउड को या एक्सेस करना चाहते हैं with the help of command line, तो डेफिनेटली आप इस पर क्लिक करेंगे एंड दी हुई इन्फॉर्मेशंस जो भी है यहाँ पे आप ओपन करेंगे। ओके, तो ये क्लाउड वगैरह का एक्सेस अगर आपके पास है तो डेफिनेटली आप जा सकते हैं, नहीं तो ये सब यूज़ करेंगे। ओके, चलिए अभी कमांड्स के बारे में काफ़ी डिटेल्स में बातें करनी है। तो टास्क बार हो गया, इसको मिनिमाइज मैक्सिमाइज वगैरह से रिलेटेड अगर मैं ऑप्शन दिखाऊं, जैसे ये मैंने एक ब्राउज़र ओपन कर दिया, साथ में मैंने एक यहाँ पे मैं सर्वर पढ़ा रहा था ऑनलाइन क्लास में, तो ये मैंने कुछ स्क्रीनशॉट लिया था, ये मैंने रख दिया। एक और मैं सी सी एन ए पढ़ा रहा था तो इसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे है, ये मैंने रख दिया। अब ये पूरा पूरा अन अरेंजमेंट में दिख रहा है, इधर कैसे मैं इस पे जाऊँ उस पे जाऊँ, कैसे मैं जा सकता हूँ। तो इस कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, इस पे आप थोड़ी देर माउस पॉइंटर को रखिए। आप देखिए यहाँ पे जिस तरीके से आप अपना विंडोज़ मैनेज करना चाहते हैं, जैसे अगर आपके पास तीन पैनल खुला है तो पहले वाले को इधर रख दो, दो यहाँ पे ऑप्शन खुला है तो जैसे मान लिया मैंने इसको ओपन किया तो ये देखो सब कुछ यहाँ पे ऑटोमेटिक मैनेज लग रहा है। ओके, सब कुछ आपको यहाँ पे मैनेज लग रहा है, कुछ इस तरीके से है। जस्ट आप यहाँ पे टॉप पे कर दीजिए, फिर यहाँ पे कुछ ऐसे ये सारे ऑप्शंस आप कर सकते हैं। मतलब कितना अच्छा ये इन्हेंस करके सारी चीज़ें दे रहा है यहाँ पे। ओके, तो आपको ये बहुत बेस्ट ऑप्शन एक मिल जाता है जहाँ से आप अपना मिनिमाइज मैक्सिमाइज प्रॉपर तरीके से मल्टीपल विंडो के साथ इजीली मैनेज कर सकते हैं और इम्प्रूव कर सकते हैं अपने परफॉर्मेंस को। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे आइकन्स एंड सब कुछ आपने देखा कितना अच्छा यहाँ पे इम्प्रूव करके दिया गया है, सारी चीज़ें मैनेज करी गई हैं डेस्कटॉप आइकन डाउनलोड और सारी चीज़ों को लेकर। जैसे मैंने यहाँ पे कुछ डेस्कटॉप डाउनलोड और ये सब चीज़ें करा हुआ है तो आप देख सकते हो अभी बिल्कुल न्यू सिस्टम मैंने यहाँ पे कॉन्फ़िगर किया है, तो ये सारी चीज़ें हैं। ओके, तो दूसरी चीज़ यहाँ पे मल्टीपल विंडोज़ के लिए प्रोजेक्टर ऑप्शन जो है ना, काफ़ी बेस्ट आपको मिलता है। विंडो पी आपने प्रेस करना है एंड आप यहाँ पे देख सकते हो विंडो पी के बाद आप यहाँ पे PC screen, duplicate screen, extended और ये सब चीज़ें देख सकते हो। ओके, अगर आपके पास दो दो डिस्प्ले है तो आप यहाँ से एक्सटेंड करके अपना एक डिस्प्ले और एक अदर दूसरे डिस्प्ले पर दूसरा काम कर सकते हैं। काफ़ी इन्हेंस होता है। जो ऑनलाइन क्लासेस वगैरह आप लेते हैं तो इस तरीके से आप पूरा डिस्प्ले एक्सपेंड करके काम करेंगे तो काफ़ी अच्छे एप्लीकेशंस और अपनी लैब वगैरह सारी चीज़ें मैनेज कर पाएंगे। तो ये सब चीज़ें आपने देख ही लिया। दूसरी चीज़ और मैं यहाँ पे बता दूँ कि यहाँ पे कुछ क्विक सेटिंग्स वगैरह हैं। क्विक सेटिंग्स वगैरह में जैसे ये कुछ क्विक सेटिंग्स वगैरह यहाँ से ओपन हो जाती हैं सारी चीज़ें। अच्छा, अगर आप यहाँ पे मैनेज करना चाहें सेटिंग्स के अंदर आकर तो आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो सबसे पहले जब आप सेटिंग ऑप्शन में आएंगे तो आपके सिस्टम का लैपटॉप, आपका माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट, आपका वन ड्राइव, आपका Windows update, display setting, sound setting. अब ये सब सेटिंग्स ऐसी नहीं है कि आपको बतानी पड़ेंगी, इसमें से कुछ भी ऐसा नहीं अभी लग रहा है कि मुझे बताना पड़ेगा। जो भी आप लोगों को बताना है वो मैं डिटेल्स में अभी आप लोगों को आगे बताऊंगा, चाहे वो नेटवर्क सर्विस से रिलेटेड हो, फायरवॉल की सर्विस से रिलेटेड हो या जो कुछ भी है। ओके, तो फिलहाल मैं इसको करता हूँ क्लोज़। और तो अब यहाँ पे हम लोग आगे के बारे में बात करते हैं कि सेटिंग्स में आने के बाद कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हम लोग देख लेते हैं, मैनेज करना सीख लेते हैं। जैसे Windows अपडेट ज़रूर आप टाइम टू टाइम चेक करते रहें, इससे आपका सिस्टम अप टू डेट होगा और प्रॉपर आपके सिस्टम की सिक्योरिटी बनी रहेगी। प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के अंदर आप Windows सिक्योरिटी, एंटीवायरस, ब्राउज़र से रिलेटेड सारी चीज़ें, फायरवॉल वगैरह सब कुछ मैनेज कर सकते हैं। जस्ट आपने क्लिक करना, आप देखो यहाँ पे एक्शन रिकमेंडेड, कुछ वायरस वगैरह यहाँ पे आ, होगा तो यहाँ पे देखो एक्शन रिकमेंडेड है, तो डेफिनेटली आप इस चीज़ को यूज़ करें। Setup one drive for ransomware attack, ये सब चीज़ें इनेबल कर दें। इससे क्या होगा कि आपका रैंसमवेयर अटैक नहीं होगा, किसी भी तरीके का ऑनलाइन अटैक से आपका सिस्टम ज़्यादा सिक्योर होगा। बाकी सब कुछ यहाँ पे ओके, अकाउंट प्रोटेक्शन, फायरवॉल सब कुछ ओके है, इस तरीके से कर सकते हैं। एक्सेसिबिलिटी में आने के बाद text size, visual effect, mouse pointer वगैरह अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसे माउस पॉइंटर पे मैं क्लिक करूं, ऐसा मुझे पॉइंटर चाहिए, तो अभी देखो मेरा पॉइंटर इस तरीके से हो गया। इसको जितना बड़ा चाहिए उस तरीके से मैं यहाँ पे रख सकता हूँ। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे ऐसे कर सकता हूँ और, और इतना कर सकता हूँ। ओके, एक पॉइंटर बढ़ा देता हूँ ये। अब काफ़ी विजिबल हो जाता है हमारा पॉइंटर और काफ़ी अच्छे से यहाँ पे दिख रहा है। बाकी कलर आप चेंज करना चाहते हो तो एज पर योर रिक्वायरमेंट देखो जैसा चाहिए वैसा आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। ओके, फिर आप दोबारा से सेटिंग पर आइए और देखिए यहाँ पे क्या करना है।
एक्सेसिबिलिटी हो गया। एंड then accessibility में ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं, टेक्स्ट फॉन्ट सब कुछ। गेमिंग ऑप्शन, गेमिंग ऑप्शन में देखो एक्सबॉक्स का सपोर्ट मिल जाता है। एक्सबॉक्स में क्या होता है कि गेम बार आपको मिल जाता है और इसको ज़रूर ऑफ रखें अगर आप गेमिंग नहीं करते हैं तो। ग्राफिक कार्ड्स वगैरह यहाँ पे डिटेक्ट करके अगर आपके सिस्टम पर है तो उसके बारे में ये बता देगा, बट don't worry, यहाँ पे नहीं है तो आपका ऐसे कुछ नहीं होगा। एंड गेमिंग वगैरह को यहाँ से आप ऑफ रखेंगे, ये आपके सिस्टम की परफॉर्मेंस को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करता है, काफ़ी ज़्यादा फास्ट करता है। कैप्चर ऑप्शन यहाँ पे है, अगर आप गेमिंग गेम बॉक्स मतलब कि एक्सबॉक्स यहाँ पे इनेबल करके रखते हैं तो आप डायरेक्ट जैसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग या गेमिंग करते समय उसके गेम प्ले को रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसको सेव कर सकते हैं। ओके, तो गेम मोड यहाँ पे देखो दिया हुआ, optimize your PC for play. Okay, तो गेम मोड यहाँ पे इनेबल रखना है, डिसेबल रखना है तो आप उस हिसाब से कर सकते हैं। मैं डिसेबल रखता हूँ क्योंकि ये हमारे सिस्टम की जो मतलब परफॉर्मेंस है काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है और अगर हम इसको ऑन रखेंगे तो हमारे सिस्टम की परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं ज़्यादा यूटिलाइज होता है फालतू के सेटिंग्स में। टाइम एंड डिटेल्स की बात करें तो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं, अकाउंट सेटिंग वगैरह आप यहाँ से कर सकते हैं जो भी आपका अकाउंट है, और यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं। एप्लीकेशंस जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसको रिमूव भी कर सकते हैं यहीं से। ऐप्स एंड फीचर्स जैसे मैंने यहाँ पे ऐड किया, जो भी हमने एप्लीकेशन इस्तेमाल किया होगा सब कुछ यहाँ पे दिखाएगा और मैं यहाँ से उसको क्या कर सकता हूँ, ऐड या रिमूव कर सकता हूँ एज़ पर आर रिक्वायरमेंट. जो भी एप्लीकेशन मुझे ऐड करना है, रिमूव करना है, वो कर सकते हैं। पर्सनलाइजेशन बता ही दिया, नेटवर्क सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाती है। नेटवर्क सेटिंग में आप देखो अभी तक जैसे कि यहाँ पे तेईस जी बी डेटा मैंने इस्तेमाल किया, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड से मेरा नेटवर्क अडॉप्टर काम कर रहा है। मैं वी पी एन, मोबाइल हॉटस्पॉट सब कुछ यहाँ से मैनेज कर सकता हूँ एक सिंगल सेटिंग के ऑप्शन से। तो ये सारी सेटिंग आपको कहाँ से मिल रही है, बस सिंगल यहाँ पे क्लिक करना और सेटिंग के अंदर आपको आकर ये सारा काम कर लेना है। ओके, ब्लूटूथ डिवाइसेस इसको मैनेज करना है तो सब कुछ यहाँ पे, अदर ब्लूटूथ डिवाइसेस ऐड करना है तो कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे डेल का कीबोर्ड मॉडल ये यूज़ करता हूँ, इसका मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो भी डाला है, तो ये काफ़ी अच्छा प्रीमियम कीबोर्ड वगैरह है, मस्त है। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा ब्लूटूथ काम कर रहा है। ओके, फिर यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स वगैरह पूरी आ जाती है, सिस्टम सेटिंग्स और सारी चीज़ें। जैसे यहाँ पे वन ड्राइव है तो अब वन ड्राइव पे मैंने क्लिक किया तो वन ड्राइव यहाँ पे मैं साइन अप कर सकता हूँ। जैसे मैं अपना अकाउंट डिटेल यहाँ पे ऐड कर दूँ एंड वन ड्राइव वगैरह का यहाँ पे मुझे लाइव सपोर्ट मिल जाता है, साइन इन कर देना है। आपका अकाउंट बस माइक्रोसॉफ्ट पर ऐड होना चाहिए और फिर उसका पासवर्ड आप पता होगा तो डेफिनेटली आप इसको लॉगिन करके काम कर सकते हैं। जैसे मैंने इतना कर दिया एंड then login कर दिया, बस वन ड्राइव आप यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं। वन ड्राइव को इस्तेमाल करना काफ़ी आसान है। इसके अंदर आप अपना फाइल, डेटा, जो भी डायरेक्टरीज वगैरह अपने माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड पर स्टोर कर सकते हैं। Do not send optional data, send optional data, बस यहाँ पे वो कर दीजिए। जो इसका फोल्डर बनेगा हमारे वन ड्राइव नाम के फोल्डर में बनेगा, तो ठीक है वहाँ पे भी रहने देते हैं। Use this folder, choose new folder, okay same जो एग्जिस्टिंग फोल्डर है उसी को रहने देते हैं एंड then done कर देंगे। वन टी बी का यहाँ पे आपको स्टोरेज मिल जाता है अगर आप 365 पर्सनल लेते हैं तो। प्रीमियम फीचर ये सब चीज़ें दिया हुआ है, तो नहीं अभी हमें प्रीमियम पर नहीं जाना है क्योंकि इतना मुझे पैसे देना पड़ेगा, मैं फ्री वाला अकाउंट यूज़ करता हूँ। एंड then next कर देता हूँ एंड then again next कर देता हूँ। अगेन यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। बस आपको कोई पेड वाला यहाँ पे सिलेक्ट नहीं करना है। अगर आप पेड के साथ जाना चाहते हैं, पैसे हर मंथ देकर अपना डेटा रखना चाहते हैं, ज़्यादा बैकअप आपको चाहिए तो जा सकते हैं। तो open my Google sorry one drive folder, तो यहाँ पे वन ड्राइव फोल्डर है जिसके अंदर ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं। ओके, चलो अब मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। वन ड्राइव मेरा यहाँ पे साइन अप हो गया, साइन इन हो गया। अब जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे, वन ड्राइव को ओपन करेंगे। आप देखो यहाँ पे कुछ अच्छा ये ऑडियो वगैरह यहाँ पे अपलोड हो रही है। What is this audio, audio ये क्या चल रहा है? ओके, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका पूरा का पूरा अभी ये स्टॉप करना पड़ेगा। सो गाइज यहाँ पे अगर मैं वन ड्राइव को ओपन करूँ तो देखो सभी का सभी मेरा यहाँ पे अपलोड होना स्टार्ट हो गया, मतलब फालतू की चीज़ें। तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे आकर पहले तो पॉज करना होगा and just close one drive option use कर सकते हैं, या तो फिर आप अपना पूरा का पूरा यहाँ पे अकाउंट ही आ, हटा दें तो बेस्ट है। क्लोज वन ड्राइव एंड अभी वन ड्राइव यहाँ से हट गया। अब जस्ट मैं यहाँ पे आ जाता हूँ एंड अब यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ वन ड्राइव, वन ड्राइव ऐसे कुछ, और जस्ट मैं यहाँ पे ओपन करूँगा एंड मैं देखना चाहता हूँ कि मेरा क्या अपलोड हुआ है यहाँ पे। ओके, तो वन ड्राइव अपलोड्स में क्या चीज़ें हैं, अभी तो यहाँ पे एम्प्टी दिखाने लगा। ओके, बट वन ड्राइव यहाँ पे सिंक्रोनाइजेशन मैंने 24 घंटे के लिए बंद किया। देखो ऑटोमेटिक ये सारी चीज़ें अपलोड कर रहा है। ओके, तो ये सही नहीं है क्योंकि इतना एमबी जो इंटरनेट अगर फास्ट आपका कनेक्टेड है तो ये सब चीज़ें प्रॉब्लम होती हैं। चलो वन ड्राइव की सेटिंग को मैं ओपन करता हूँ और यहाँ पे ऑप्शन है सेटिंग्स वगैरह में start one drive automatically when Windows sign in, अच्छा नहीं स्टार्ट करना है। ऑटोमेटिकली पॉज सिंक व्हेन, अच्छा ये, ये ऑटोमेटिक सिंक ऑटोमेटिक ऑप्शन सारा हटा दें। बैकअप में आ जाएं, देखें क्या है कैसे है। Get more storage, network offline, about details सब दिया हुआ है। अब देखो वन ड्राइव को मैं क्या करता हूँ, जैसे get more storage, unlink this PC और ये सब चीज़ें, तो आप यहाँ से अनलिंक करके ही रखें क्योंकि वन ड्राइव पे यहाँ से जाना कोई सेफ अच्छी बात नहीं है। और अगर आप जाना भी चाहते हैं तो definitely you can go for ये, मतलब कि वन ड्राइव के लिए आप जा सकते हैं। और आपको बस करना क्या है सिंपल, जैसे अगर मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और अकाउंट सेटिंग पे आ जाता हूँ, यहाँ से see this is account setting, your information, email, sign in option, your information में आ जाते हैं और यहाँ पे देखो दिया हुआ है ना माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट साइन इन, ये जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ये माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पर रीडायरेक्ट करेगा आपको। माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पर जब रीडायरेक्ट करेगा तो यहाँ पे बहुत सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी कुछ इस तरीके से। एंड अब यहाँ पे देखो जो भी ऑप्शंस वहाँ पे आपने इनेबल कर रखा है, आउटलुक, डिस्कवर, व्हाटएवर जो भी है यहाँ पे ऑप्शन, वो सब भी चीज़ों से रिलेटेड मिलेगा। वन ड्राइव में आप डायरेक्टली फिर यहीं से डेटा को अपलोड डाउनलोड कर सकते हैं, है ना, पेमेंट वगैरह करके आप यहीं से और एडिशनल फीचर्स वगैरह बाई कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। योर इन्फॉर्मेशन में आपकी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी एंड सारी डिटेल्स। ओके, तो फिलहाल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ अगर, और यहाँ पे देखो वन ड्राइव का ऑप्शन है, मैं यहीं पे वन ड्राइव ओपन कर लेता हूँ, मेरा आउटलुक सब कुछ यहाँ पे ओपन हो जाए, स्काइप वगैरह भी ओपन हो जाएगा। अब वन ड्राइव में देखो माई फाइल्स जो भी अपलोड हुआ है ना वहाँ से डेस्कटॉप से, वो सब कुछ यहाँ पे दिखा रहा है। तो आपको वहाँ से अनलिंक करने से पहले तो हम तो यही कोशिश करेंगे कि अगर आपको इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है ना तो इसको डिलीट कर दे, क्योंकि ये कोई भी ज़रूरी नहीं है यहाँ पे मुझे रखना है, तो फालतू का मेरा अपलोड हो गया था। तो ये वन ड्राइव के अंदर देखो मैंने सब कुछ डिलीट कर दिया and restore your one drive, restore में आ जाएंगे एंड जस्ट ठीक है, मुझे रिस्टोर नहीं करना है, I think मैं बस ये चेक कर लूँ कि कहीं और तो मेरा डेटा नहीं है। ओके, तो आप अगर जो भी फाइल फोल्डर अपलोड डाउनलोड करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ से जाकर कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ओके, फिलहाल ये हो गया एंड then मैं इसको क्लोज करूंगा एंड अब यहाँ से क्लोज कर दीजिए, आ जाइए वन ड्राइव पर, अकाउंट पर, और यहाँ से unlink this PC, unlink the account, आप अनलिंक कर देंगे। दोबारा से जब आप वन ड्राइव पे लॉगिन करेंगे तो आपको अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा, फिर कहीं ये काम करेगा। सो बस ये चीज़ आपने देखना है, ध्यान देना है एंड then आप कर लेंगे अपना लॉगिन, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो ये चीज़ हो जाती है। अब आपने यहाँ पे वन ड्राइव, अ, सारी चीज़ें देख लिया एंड अब यहाँ पे अगर हम अपने सिस्टम पर बेसिक कमांड प्रॉम्प्ट इस्तेमाल करना चाहें तो ओपन विंडोज़ टर्मिनल यहाँ से ओपन करिए, कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब जैसे मैं अभी डेस्कटॉप पर हूँ, मुझे एक नया फोल्डर बनाना है तो मैं कुछ यहाँ पे कमांड्स आपको फॉलो करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं पार्सल पे ही हूँ तो ये सारी चीज़, जैसे करंट डेस्कटॉप पर हूँ मैं, यहाँ पे क्या-क्या रखा हुआ है एल एस कमांड से मैं चेक कर सकता हूँ। तो यहाँ पे सिस्को पैकेट ट्रैकर रखा हुआ है, प्रिंट सर्वर जेपीजी, एक जे जेपीजी फाइल है, एक और पीएनजी फाइल है, तो ये चीज़ रखा हुआ है। L S space hyphen L भी चलता है क्या कमांड्स? नहीं, ऐसा नहीं है, लिनक्स की कमांड है। सी एल एस से क्लियर हो जाएगा, ये क्लियर स्क्रीन कर देंगे।
अब यहाँ पे M K D I R space एक नया फोल्डर, जैसे मैं शेष नाम से एक नया फोल्डर बनाऊँ तो ये देखो यहाँ पे एक नया फोल्डर बना देगा और इसको R M D I R, same सारी कमांड वही काम करती हैं, डेफिनेटली आप यूज़ कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। तो देखो मैंने यहाँ पे R M D I R delete कर दिया, अब यहाँ से ये डिलीट हो गया। ओके, अगर मान लिया कोई फोल्डर आपने बनाया जैसे एम के डी I R और मैंने बना दिया एल एल करके एक डायरेक्टरी, ओके एल एल तो यहाँ पे हमें बन के मिल जाएगा, जस्ट रिफ्रेश करना है डेस्कटॉप पर, ये थोड़ा सा टाइम लगता है। और A double T R I B और स्पेस प्लस एच स्पेस, अब मैंने यहाँ पे एल एल को लिखा एंटर, तो वो चीज़ हाइड हो जाएगी। आप यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करके देख सकते हैं। एंड जस्ट उसको अनहाइड करना है तो प्लस एच की जगह आप माइनस एच लिखेंगे, एंटर करेंगे तो डेफिनेटली वो चीज़ यहाँ पे आ जाएगी वापस। और दोबारा से इसको डिलीट करना है तो R M D I R L L लिखिए एंटर, तो वो कम्प्लीटली डिलीट हो जाएगा। एंड एल एस से आप चेक करिए तो अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा, जस्ट यहाँ पे रिफ्रेश करिए। ओके, तो क्लियर मैं कर देता हूँ स्क्रीन को। आईपी एड्रेस चेक करना है तो आईपी कॉन्फ़िग से आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। IP with MAC address check करना है तो आईपी कॉन्फ़िग स्लैश ऑल है। एंड पिंग करना है तो पिंग कर सकते हैं। ये सारी कमांड्स होती हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आपने डेट यहाँ पे लिख दो एंटर, तो ये डेट और टाइम आपको डिस्प्ले कर देगा। कैल लिखने के बाद आपको कैलकुलेटर ओपन करेगा, कैलेंडर ओपन करेगा, नहीं कुछ नहीं ओपन करेगा यहाँ पे। ओके, तो मैं क्लियर करता हूँ यहाँ पे C A L C calc dot E X C. कुछ भी एप्लीकेशंस अगर ओपन करना है तो आप यहाँ से डायरेक्टली रन कर सकते हैं। तो कमांड प्रॉम्प्ट पे अगर आपको एप्लीकेशन का शॉर्ट कोड पता है तो डेफिनेटली आप उसको रन कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होगा और इस तरीके से आपका काम करता है। अब windows 11 का एक तरीके का जो इंट्रोडक्शन इधर उधर का पार्ट था मैंने बता दिया। कमांड लाइन से क्या ही बताऊं, कमांड लाइन से और क्या करना है क्या नहीं करना है। जैसे आई पी कॉन्फिग अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ I P config dot E X C या स्पेस स्लैश रिलीज या रिन्यू अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ रिलीज एंड रिन्यू, तो ये भी हमारा काम करेगा। रिलीज रिन्यू का भी ऑप्शन, तो रिलीज रिन्यू भी कर सकते हैं। ट्रेसर्ट कमांड का इस्तेमाल कर सकते हैं, आर्प कमांड का इस्तेमाल, नेट स्टैट कमांड का इस्तेमाल, ये सब चीज़ें कर सकते हैं। Windows पर कमांड लाइन की एक डेडिकेटेड सीरीज़ मैं बनाया हूँ Windows 10 के अंदर। तो अगर आप पूरा का पूरा कमांड बेस पर चीज़ें जानना चाहते हो तो Windows 10 लिखेंगे, Windows 10 Shesh Chauhan यूट्यूब में आपको सबसे टॉप पर एक वीडियोस मिलेगी, जैसे Windows 10 Shesh Chauhan एंटर कर दीजिएगा। और यहाँ पे देखो Windows 10 का एक, एक घंटा छियालीस मिनट का वीडियो, इसके अंदर कमांड प्रॉम्प्ट मैंने काफ़ी डेप्थ में बताया हुआ है और वो चीज़ पूरी की पूरी आपको मिल जाएगी। Windows 10 से रिलेटेड आपको यहाँ पे देख रहे हो ना 51 वीडियो मिलेगी। और ये Windows 10 का ही नहीं है, वन ड्राइव वगैरह से लेके हर चीज़ मैंने यहाँ पे बहुत अच्छे से समझाया है, बताया है। आप बस यहाँ पे विजिट करके सीख सकते हैं, देख सकते हैं। डिपेंड करता है आपके ऊपर कैसे काम करना है।
ओके, तो फिलहाल ये सारी चीज़ें आपने देख लिया, मैनेज करना कैसे क्या है। अब हम लोग आगे चलते हैं कुछ नई सर्विसेज की तरफ, जैसे windows अपडेट की सेटिंग्स। अगर windows अपडेट की सेटिंग आप यहाँ पे देख लेते हैं तो डेफिनेटली ये हेल्पफुल है। windows अपडेट पर क्लिक करना है। नया feature आप इसमें देखेंगे तो जो भी आप अपडेट करते हैं वो ऐड हो जाएगा। अपने अपडेट सेटिंग को वन वीक के लिए या जितने भी समय के लिए पॉज करना चाहते हैं, बेस्ट ऑप्शन यहाँ से पॉज कर सकते हैं। एंड अपडेट हिस्ट्री आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। Windows इनसाइडर प्रोग्राम मत ज्वाइन करिएगा, इसका अभी अगर आप डेवलपर या प्रॉपर तरीके से आपको नॉलेज नहीं है तो इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। और ये सारी चीज़ें हैं, तो अपडेट वगैरह का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, सारी चीज़ें। अभी देखो यहाँ पे कुछ अपडेट है माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर का, तो बिल्कुल होने दीजिए, इंस्टॉल हो जाएगा, सारी चीज़ें वो हो जाएगा एंड then वो ओके हो जाएगा। उसमें आपको कुछ नहीं करना, बस आपको थोड़ा इंटरनेट सर्विस देनी है यहाँ पे। अब तो काफ़ी चीज़ें हो गई। आईपी सेटिंग के बारे में यहाँ पे समझ लेते हैं। अब सबसे पहले मान लिया कि आपको अपने कंप्यूटर पर कोई भी फोल्डर बनाना है और शेयर करना है, तो पहले फोल्डर बना लें, फिर हम लोग शेयरिंग समझ लेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे एक फोल्डर बनाया और मैंने इसके अंदर ऐप्स नाम ऐप, ऐप्स नाम का एक डेटा मतलब डायरेक्टरी बनाया। इसके अंदर मैंने एक कोई डेटा रखा, जैसे मैं एक फ़ाइल बना लेता हूँ यहाँ पे न्यू के अंदर एक फाइल, टेक्स्ट फाइल और माई पास एंटर कर दिया एंड जस्ट मैं इसको शेयर करके दूसरे क्लाइंट को एक्सेस कराना चाहता हूँ। तो आपके कंप्यूटर की आईपी आपको पता होना चाहिए एंड यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, शो मोर ऑप्शन पे आ जाएंगे एंड यहाँ पे आप सॉरी इस पे राइट क्लिक करिए एंड इसकी प्रॉपर्टी डायरेक्टली यहाँ से ओपन कर लीजिए। ओके, डायरेक्टली प्रॉपर्टी ओपन करने के बाद this is the sharing option, share करिए, शेयर करिए यहाँ से एंड जस्ट एवरीवन को यहाँ से सेलेक्ट कर लो। जैसे मैंने एवरीवन को किया, ऐड किया, रीड राइट की परमिशन दिया एंड then मैंने यहाँ से शेयर कर दिया। ठीक है, शेयर करने के बाद yes turn on discovery point ऐसा कुछ कर दीजिए एंड then okay कर दीजिए एंड एडवांस शेयरिंग जरूर करिए यहाँ से एंड परमिशन रीड राइट का जो भी आपको करना है वो करके ओके कर दीजिए एंड then apply okay. अब आपका ये फोल्डर शेयर हो गया। एक्सेस कैसे करना है, विंडो are करना, डबल बैकवर्ड स्लैश, आपको अपने कंप्यूटर की आईपी ऐड करना और एंटर कर देना है, डायरेक्टली आपका यहाँ पे एक्सेस हो जाएगा। तो आपने ऐप्स नाम का ये जो डेटा है ये शेयर किया था, इसके अंदर देखो माई पास करके लिस्ट है। ये किसी भी कंप्यूटर सिस्टम से अगर आपके इस पीसी से कनेक्टेड है तो आप इसको यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप कहेंगे कि मेरा पीसी कैसे कनेक्ट होगा किसी से और ये सब चीज़ें। ओके, तो दो पीसी कनेक्ट करने के लिए आपको क्या करना होता है, बस लैन केबल से कनेक्ट करना होता है एंड then आप फिर उस पर शेयर कर पाते हैं। ओके, तो शेयरिंग वगैरह का मैंने नेटवर्किंग में लाइव वीडियो बनाया है। अभी मैं ये नेटवर्किंग का पार्ट हो जाएगा तो windows में आपको शेयरिंग वगैरह तो बता ही दिया यहाँ पे, पर नेटवर्किंग करना नहीं पॉसिबल इसमें बताना। नेटवर्किंग की पूरी सीरीज़ मेरे चैनल पर है।
अब यहाँ पे आपको ये देखना है कि आप अपने कंप्यूटर की आईपी कहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो विंडो आर लिखिए और यहाँ पे टाइप करिए N C P A dot C P L और एंटर कर दीजिए। डायरेक्ट आपको आपके वाईफाई कंसोल पर लेकर आएगा। यहाँ से आप अपना ईथरनेट एडाप्टर का आईपी एड्रेस चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने ईथरनेट एडाप्टर सेलेक्ट किया, TCP IP version 4 select किया, इसकी प्रॉपर्टी में आ गए और जो भी मुझे आईपी यहाँ पे देना है, जैसे मान लीजिए मुझे मेरे राउटर पर जो मैंने ब्रॉडबैंड कनेक्शन लिया उसकी आईपी है one nine two dot one six eight dot zero dot one या ज़ीरो डॉट वन, ये मैंने कर दिया। तो ये हमारे राउटर मॉडम पे असाइन आईपी है, तो मैं यहाँ पे 2 कर सकता हूँ, उसी से बढ़ते हुए आगे two three four, two fifty four तक या 255 तक किया जा सकता है, बट 254 तक हम लोग यूज कर सकते हैं। गेटवे में हम लोग अपने राउटर की आईपी ऐड कर देते हैं, जैसे ये हो गया, एंड डीएनएस जो भी आईएसपी हमें प्रोवाइड करता है वो अपने डीएनएस सर्वर की आईपी ऐड कर देते हैं और फिर हम लोग इंटरनेट चलाना स्टार्ट कर देते हैं। बस यही है। लेकिन यहाँ पे एक और ऑप्शन है, ऑप्ट इन कर देंगे तो आपके नेटवर्क में अगर डीएचसीपी सर्वर लगा हुआ है तो उससे आपके कंप्यूटर को आईपी मिलेगी और आपका कंप्यूटर फटाफट एक इंटरनेट एक्सेस करना स्टार्ट कर देगा डीएचसीपी से। इसमें आपको मैनुअली आईपी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस ये कुछ चीज़ें थी और आपको अब समझ में आ गया होगा इतना। एंड नेक्स्ट आपको यहाँ पे क्या करना है, इसको क्लोज कर देना है। ये आईपी सेटिंग से रिलेटेड रहा, मुझे बस ओवरव्यू देना है। ऑलरेडी आप लोगों को पूरी चीज़ें मैंने बता रखा है, जो लोग मेरे पुराने यूज़र्स हैं उनको पता ही होगा। बट मैं आपको इनकी सेटिंग्स, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि windows 11 बहुत अलग है, कुछ ये है वो है, बहुत सारे लोगों का ऐसा था, बट ऐसा कुछ नहीं है। सारी सेटिंग्स यहाँ से देख लो, ए टू जेड सब मैनेज कर लोगे आंख बंद करके, ये सारी चीज़ें। अब सबसे बढ़िया यहाँ पे ये रहता है कि आपको अगर ज्वाइन करना है किसी भी क्लाइंट को या अपने डोमेन को, बहुत सारे लोग सर्वर लेवल पर अपने कंपनी में इसको इस्तेमाल करते हैं, तो आप अपना माई कंप्यूटर ओपन करिए, इसकी प्रॉपर्टी ओपन कर लीजिए। ओके, प्रॉपर्टी ओपन करने के बाद जस्ट चेंज ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा, चेंज ऑप्शन वेट, तो मुझे यहाँ पे डोमेन और वर्क ग्रुप पे आ जाना है एंड चेंज ऑप्शन, और यहाँ पे डोमेन पे क्लिक करना है एंड then यहाँ से ज्वाइन कर लेना। बट यहाँ पे डोमेन क्यों नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं है कि ये कोई प्रॉब्लम है, ये सब चीज़ें हैं। डोमेन जो है विंडोज़ होम एडिशन पर नहीं आएगा, है ना। यहाँ पे दिया हुआ है कि जो आपका रनिंग एडिशन है ये प्रॉपर तरीके से सपोर्टिव नहीं है, होम एडिशन पे नहीं आएगा। बाकी अगर आप प्रो एडिशन पे और इन सब चीज़ों पे हैं तो उसमें आपको मिल जाता है, डेफिनेटली जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। सिस्टम प्रोटेक्शन वगैरह, एडवांस सिस्टम सेटिंग वगैरह सब दिया हुआ है। अच्छा, ये कुछ बेसिक डिटेल्स है जिसको मैं हाइड कर दूंगा, प्रोडक्ट आईडी और ये सब चीज़ें, क्योंकि ये सेफ नहीं है दिखाना ये सब चीज़ें। ओके, तो फिलहाल ये सारा का सारा आपका रहा आईपी सेटिंग और ये सब चीज़ों से रिलेटेड फाइल फोल्डर शेयरिंग आपको मैंने बता दिया, इंपॉर्टेंट कमांड्स।
अ, सब वही है कमांड्स के बारे में। एंड अगर कुछ भी डाउट्स windows 11 से रिलेटेड रहता ना तो इस वीडियो को देखते ही आप बता देना, विद इन वीक जितने भी आप लोगों के डाउट होंगे windows 11 से रिलेटेड मैं उसका एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा और सारी चीज़ें हो जाएंगी। अब सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे सिक्योरिटी पैनल समझ लेते हैं एंड then video को एंड करेंगे। बहुत सारी चीज़ें आपने यहाँ पे देख लिया, पार्टीशन मैनेज करना, डिस्क वगैरह का सब कुछ मैंने इस प्लेलिस्ट में ऐड किया हुआ है। सो प्लीज़ एक बार windows 11 की पूरी प्लेलिस्ट देख लेना, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। और पूरा पार्टीशन एक एक करके स्टेप बाय स्टेप लाइव दिखाया है, बनाया है, तो अलग से बार बार पूरा का पूरा डेटा डिलीट नहीं कर सकता मैं, तो ये सारी चीज़ें। अब अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को फ-, अ, सेटिंग पर आकर दिखाऊं, सेटिंग पर आने के बाद आपने यहाँ पे बिट डिफेंडर या फायरवॉल की सेटिंग पर आ जाना है। जैसे यहाँ से privacy and security, Windows security, और Windows सिक्योरिटी में आने के बाद यहाँ पे जैसे ये दिया हुआ है अकाउंट प्रोटेक्शन, फायरवॉल, ये सब चीज़ें। तो सबसे पहले आप फायरवॉल पे आ जाइए। फायरवॉल पे आने के बाद जस्ट आपने यहाँ पे क्लिक करना है। ये तीनों आपका इनेबल होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, काम करना चाहिए। ओके, फायरवॉल किसी भी हाल में डिसेबल नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, फायरवॉल नोटिफिकेशन सेटिंग। अगर आप फायरवॉल नोटिफिकेशन सेटिंग चेंज करना चाहते हैं, जस्ट क्लिक करके यहाँ से नोटिफिकेशन सेटिंग चेंज कर सकते हैं मैनेज प्रोवाइडर से। बट ये, ये कोई मैंडेटरी पार्ट नहीं है, आपको सिंपल जैसे डोमेन को हटाना है क्लिक करिए और हटा दीजिए यहाँ से। ओके, तो ये भी आप चेक कर सकते हो, फायरवॉल की सेटिंग को यहाँ से मैनेज कर सकते हो। एडवांस सेटिंग में आ, आकर अपना फायरवॉल का एडवांस रूल वगैरह क्रिएट कर सकते हो, उसको मैनेज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे देखो फायरवॉल का एडवांस रूल, रूल कैसे क्रिएट करना है ये मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ, कैसे इसको बनाना है, कैसे मैनेज करना है। डेफिनेटली काफ़ी हेल्पफुल होगा। ओके, बट बिफोर that हमें समझ लेना है कि कैसे फायरवॉल और भी अच्छे तरीके से हम लोग यहाँ पे इनहेंस कर सकते हैं। तो सबसे पहले थ्रेट्स एंड प्रोटेक्शन में आपका ओके होना चाहिए, सब कुछ ओके होना चाहिए। वन ड्राइव के लिए यहाँ पे डिसमिस कर दो क्योंकि वन ड्राइव हम यूज़ नहीं करते हैं। बाकी हमारा रैंसमवेयर का कोई भी अपडेट यहाँ पे कुछ भी ऐसे नहीं लग रहा है, यहाँ पे किसी भी तरीके का कुछ इशू होगा तो यहाँ पे ग्रीन चेक नहीं बना होगा। ओके, तो ये हमेशा चेक करते रहें, आपका एक्टिव होना चाहिए। दूसरा, अब यहाँ पे आप व्यू थ्रेट्स वगैरह में प्रोटेक्शन हिस्ट्री या मैनेज हिस्ट्री में आ जाएंगे तो यहाँ पे देखो दिया हुआ है रियल टाइम प्रोटेक्शन, ये सब इनेबल होना चाहिए। अगर इनेबल नहीं है तो अभी के अभी आप चेक करके कर लो, और अगर ये इनेबल नहीं है तो आपके सिस्टम में वल्नरेबिलिटी है, आपके सिस्टम को आसानी से हैक किया जा सकता है। ओके, तो ये सब चीज़ें हैं। ओके, तो ये सब चीज़ें आप यहाँ से चेक करने के बाद डिफेंडर वगैरह चेक कर लेंगे एंड then finally firewall पे आ जाएंगे। फायरवॉल में आप चेक करेंगे एडवांस रूल।
येस करेंगे एंड then इसको क्लोज कर देंगे, आपको यहाँ पे एडवांस रूल आ जाएगा। अब जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो ना, फायरवॉल के थ्रू किसी भी प्रोग्राम को ब्लॉक करना है, जैसे यहाँ पे मैं इंटरनेट एक्सप्लोरर यूज कर पा रहा हूँ। अब मुझे फायरवॉल के अंदर क्या करना है, इसको ब्लॉक करना है। आउटबाउंड मतलब हम चाहते हैं कि हम किसी बाहर के कंप्यूटर या सिस्टम को एक्सेस ना कर पाएँ अपने गूगल क्रोम से, तो आप यहाँ पे आउटबाउंड पे आएंगे। आप चाहते हो कि आपके गूगल क्रोम को बाहर से कोई ना एक्सेस कर पाए तो इनकमिंग कनेक्शन पर अपडेट करेंगे। ओके, तो मैं यहाँ पे आउटगोइंग पर करता हूँ, न्यू रूल क्रिएट करता हूँ। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, पोर्ट या कस्टम, तो यहाँ पे प्रोग्राम के लिए सिलेक्ट करिए, नेक्स्ट करिए। अब यहाँ पे दिस प्रोग्राम, जो भी आपका प्रोग्राम है यहाँ से सिलेक्ट कर लो प्रोग्राम पाथ, तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड जस्ट आप यहाँ पे आ जाइए अपने सी ड्राइव पे, जहाँ कहीं भी आपका प्रोग्राम है उसको सिलेक्ट करिए। तो फॉर एग्जांपल मेरा प्रोग्राम यहाँ पे गूगल क्रोम है, क्रोम के अंदर एप्लीकेशन क्रोम एंड जस्ट मुझे नेक्स्ट करना है, ब्लॉक दिस कनेक्शन नेक्स्ट करना है, प्राइवेट पब्लिक सभी नेटवर्क के लिए, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्रोम। क्रोम लिखने के बाद जस्ट मुझे फिनिश कर देना है। एंड अब जरा सा यहाँ पे मैं आ जाऊँ और चेक करूँ व्हाट हैपेंड। अब तो ये गोल गोल घुमा रहा है, देखते हैं क्या होता है। बस ब्लॉक हो गया कनेक्शन, तो एप्लीकेशन पूरी तरीके से कंट्रोल हो जाता है यहाँ से। और दोबारा इसको डिसेबल कर दीजिए, अगेन आप इसको डिलीट कर दीजिए, आपका कनेक्शन एक्टिव अप वर्किंग में आ जाएगा। तो ये बेस्ट आपको, अ, विंडोज़ फायरवॉल के अंदर ऑप्शन मिल जाता है, डिफेंडर की सेटिंग मिल जाती है। बाकी सब कुछ सिमिलर है, कुछ भी ऐसा डिफरेंट ज़्यादा नहीं है जिसको आप यूज़ ना कर पाएँ। तो ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं, देख सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। ओके, तो फिलहाल आप इन सारी चीज़ों पे समझ गए, देख गए, सीख गए। अब आप बताइएगा कमेंट करके कि और भी क्या अपडेट आप लोगों को चाहिए, किस तरीके की इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं, ताकि हम आपकी हेल्प कर पाएँ और फिर उस पे काम करें। तो अब बस मैं यहाँ पे वीडियो को एंड करता हूँ। ये लगभग मैं वन आवर्स के अंदर पूरा का पूरा आप लोगों को सेशन बताने की कोशिश किया गया है। अकॉर्डिंग टू कमेंट्स ऑलरेडी मैंने एक डेढ़ घंटे की वीडियो शूट करके रखा हुआ है आप लोगों की डिमांड के अकॉर्डिंग, तो वो दोनों प्लेलिस्ट आप मिलाकर देखेंगे तो दो ढाई घंटे में पूरा का पूरा आप अपना windows 11 का डाउट्स क्लियर कर लेंगे। सो बस फिनिश करते हैं, और अगर कोई भी डाउट आप लोगों को होता है तो ज़रूर कमेंट करना, मैं उसका वीडियो का डिस्क्रिप्शन, अ, या सॉरी कमेंट बॉक्स रीड करके पूरा का पूरा विद इन वीक या इसी संडे तक आप लोगों को पूरा का पूरा आंसर कर दूंगा। वीडियो आप एक, अ, बाद में देखेंगे, मैं भी बहुत सारे लोग ये वीडियो बहुत दिनों के बाद देखते हैं, तो ऐसा कोशिश नहीं करिएगा। अगर विद इन वीक जब से अपलोड है ये, है ना, तो ज़रूर मैं नेक्स्ट, अ, वीक तक आप लोगों को इससे सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। कोई भी डाउट होता है पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.